आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हमें इस क्वेश्चन में दिया है कि if a solid and a hollow conducting sphere have same radius, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये दिया है एक कंडक्टिंग रेडियस, कंडक्टिंग एक solid स्फीयर दिया है, एक हॉलो, तो ये हमारा solid है और ये हमारा हॉलो है, ठीक है। तो ये आ गया हमारा solid और ये आ गया हमारा हॉलो, ठीक है। अब देखो ये हॉलो स्फीयर है तो इस पे चार्ज कहाँ प्रेजेंट होंगे, मान लेते हैं इस पे चार्ज क्यू है, ठीक है, क्यू वन, ठीक है। तो इस पे चार्ज कहाँ प्रेजेंट होंगे, ये हमारे चार्ज प्रेजेंट होंगे सरफेस पे, ठीक है, सरफेस पे, ठीक है। अब ये क्या है, ये कंडक्टिंग है दोनों, ठीक है। अगर दोनों कंडक्टिंग है तो जो हमारा चार्ज होगा ऑलवेज सरफेस पे ही प्रेजेंट होगा। क्यों? क्योंकि हम जानते हैं अगर कंडक्टिंग है तो इसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होना चाहिए, जीरो, ठीक है। अगर solid स्फीयर है तो इसके अंदर भी इलेक्ट्रिक फील्ड और इसके अंदर भी इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होना चाहिए, जीरो। क्यों? क्योंकि हम गॉस लॉ से जानते हैं, ठीक है। गॉस लॉ ये क्या होगा, Q in upon epsilon naught, total flux होता है हमारा गॉस लॉ से ई इंटू डी एस, ठीक है। ये होता है हमारा Q in upon epsilon naught, ठीक है। अब हम जानते हैं कि इनसाइड कंडक्टर, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, जीरो, ठीक है। जो कंडक्टर होता है उसमें इलेक्ट्रिक फील्ड होता है जीरो, ठीक है। तो यहाँ पे अगर जीरो पुट करेंगे तो हमारा क्यू इनसाइड क्या आ जाएगा, ये जीरो आ गया, ठीक है। तो हम जान रहे हैं यहाँ से कि या solid स्फीयर हो या फिर हॉलो स्फीयर हो, अगर ये कंडक्टिंग है तो इनके अंदर कोई चार्ज प्रेजेंट नहीं रहने वाला। मतलब यहाँ पे जो सरफेस पे चार्ज प्रेजेंट होगा वही सरफेस पे यहाँ भी चार्ज प्रेजेंट होगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, दोनों ही सेम रेडियस हैं, ठीक है। तो रेडियस इनका क्या है, सेम है, ठीक है। तो अगर यहाँ से देखें चार्ज पॉइंट वॉल्यूम, ठीक है, तो यहाँ पे दोनों के लिए जो हमारा सिग्मा होगा यह क्या होगा, सेम होगा, ठीक है। तो सिग्मा सेम है यहाँ पे, चार्ज पॉइंट वॉल्यूम मतलब रेडियस भी सेम है, तो ये क्या है, एक तरह से आइडेंटिकल है ये, ठीक है, ये आइडेंटिकल है। बस इसमें अंतर क्या है, अंतर ये है कि एक solid है और एक है सरफेस, ठीक है। अगर ये कंडक्टिंग नहीं होता तो ये जो हमारा चार्ज है ये solid है तो solid पे अंदर भी चार्ज प्रेजेंट होता है, बट ड्यू टू कंडक्टिंग होने के कारण इसका जो चार्ज होगा हमेशा सरफेस पे प्रेजेंट होगा। तो दोनों का यहाँ पे चार्ज अगर देखें तो दोनों का चार्ज क्या होगा, सेम होगा, क्योंकि ये आइडेंटिकल है, ठीक है। और ये कंडक्टिंग है तो जो हमारा जितना अगर देखें इसका चार्ज पॉइंट वॉल्यूम इसके सरफेस पे होगा वही इसके सरफेस पे भी चार्ज पॉइंट सिग्मा मतलब वो भी सेम होगा solid के केस में भी, ठीक है। तो हम यहाँ से पता चलेगा कंडक्टिंग होने के कारण इनका जो चार्ज होगा प्रेजेंट एट द सरफेस पे होगा, और ये सरफेस क्या है, इनका दोनों ही आइडेंटिकल है, तो जितना चार्ज हॉलो पे होगा उतना ही चार्ज solid पे होगा। मतलब इस पे अगर क्यू वन है तो इस पे भी क्यू वन ही होगा, ठीक है। अब यहाँ से हम ऑप्शन देख ले रहे हैं, ठीक है। पहला ऑप्शन दिया है कि hollow sphere will hold more charge, more maximum charge, ये गलत हो गया। solid ये दिया है, ये भी गलत हो जाएगा। बोल रहा है both the charge will hold the same maximum charge, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि जो हम जान रहे हैं जितना भी चार्ज हॉलो स्फीयर कंटेन करेगा मैक्सिमम चार्ज, उतना ही मैक्सिमम चार्ज solid स्फीयर भी कंटेन करेगा, क्योंकि ये आइडेंटिकल है और हम जान रहे हैं ये कंडक्टिंग होने के कारण जो चार्ज होता है इनके सरफेस पे प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन का आंसर।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।